बॉल्वन डश्टी का एक ऐसा सितारा जो अपने मूफट अंदाज के लिए काफी ज़्यादा बदनाम था लेकिन उस जमाने में इस सितारी की इतने ज़्यादा चलती थी कि तमाम निर्माता निर्देशक इसे अपने फिल्मों में लेने के लिए तरह तरह के जतन किया करते थे बात कर रहे हैं हम राजमार साहब की जो आज इस दुनिया में नहीं है लेकिन उनके किये गए यादगार पल आज भी तरोता आजा है राजकमार साहब की बहतरीन डायलोग बाजी देखने के बाद हर कोई उनका दिवाना हो जाये करता था एतिने नहीं उनकी बहतरीन डायलोग बाजी इस कदर फेमस रहती थी कि पूरी फिल्म में वो अपने एक दो डायलोग की वज़े से काफी ज़्यादा लायम लाइट में आ जाये करते थी वही दूसरी ओर राजकमार साहब अपने मूफट अंदाज के लिए भी काफी ज़्यादा बंदनाम रह चुके थी अपने जमाने के कई सारे स्टार्स की वो मिंटो में बेस्ती कर दिया करते थे धर्में से लेके जितिंद्र, जितें से लेके अमताब अच्चन और गोविदा तक को भी राजकमार साहब ने नहीं छोड़ा इन सभी स्टार्स की राजकुमार साहब ने मिंटो में बेस्ती तक कर दी थी अब वैसे तो राजकुमार साहब के बेस्ती का शिकार हुए कई सारे ऐसे कलाकार रहे हैं जो काफी ज़्यादा लाइम लाइट में हैं और उनी कलाकारों की तरफ नदे डालें तो बॉल्यूट के जाने माने संगीत कारवा गायक बपी लहरी के साथ भी कुछ ऐसी हुआ और सबके सामने बपी लहरी को लेकर राजकुमार साहब ने जो बात कह दी थी उसे जानने वा सुनने के बाद आपकी भी हसी छूड़ जाएगी अब एक तरफ जहार राजकुमार साहब ने अपने शानदार फिल्मी सफर के दोरान एक से बढ़कर एक फिल्में की है लेकिन उनकी सभी फिल्में हिट नहीं हुई कारण उनकी कई सारे फिल्में फ्लॉब भी हो जाती थी और एक ऐसी किस्सा बपी लहरी के साथ भी जुड़ा हुआ है यहा हम आपको इस बात की जानकारी देना चाहेंगे कि इंड़स्टी के जाने माने संगीत कारवा गायक बपी लहरी का सोनों से कितना प्रेम है यह हमें ब गुलाका राजकमार साहब से होती है अब अपनी आदूतों से मजबूर बपी लहरी ने ठेर सारी सोनुक गहने को अपने शरीर पर लाद कर पार्टी में आये गहने को लदा देख राजकमार साहब ने भी यह कह दिया कि शानदार आपके एक से एक गहने पहने हैं सिर्फ मं को टाल दिया तो इस तरह भी समझ सकते हैं कि राजमार सहाब किस तरह के मुफट इंसाथ थे वह दूसरी और अगर करियर की बात करे तो उन्होंने लगवा करीब सार्ट से जादा फिल्मों में रोल अदा किये हैं राजमार सहाब का जनम 8 अक्टूबर 1926 को बलोचिस्तान यानि पाकिस्तान में हुआ था एक कश्मीरी पंडित के हम राजमार सहाब का असली नाम कुलबूशन पंडित था और उनको प्यार से करीबी लोग जानी के नाम से पुकारते थे राजमार सहाब साल 1940 में मुंबई आ और मुंबई पुलिस में सब इंस्पेक्टर के रूम में काम करने लगे अपनी रोबिली अवाज के वज़े से उन्हें फिल्मों में आने का मौका मिला दरसल हुआ यूँ कि राजमार सहाब की मुलाकाद जैनिफर से हुई जो फ्लाइट अंडेंटन थी बात में दोनों ने शादी कर ली और जैनिफर ने अपना नाम बदल कर गायतरी रख लिया दोनों को तीन बच्चे हुए जिन में दो बेटे और एक बेटी हुई साल 1952 में राजमार सहाब ने फिल्मों में एंट्री मारी और सबसे पहले उनके फिल्म रंगेली की इसके बाद उन्हें कई सारे ऐसे फिल्में की जिर फिल्मों के जिरिये वो धीरे धीरे फेमस होने लगे और एक समय ऐसा भी आया है जब राजमार सहाब को लोग बहुत जादा पसंद करने लगे